साल का आखरी चंद्र ग्रहन आज यहां देखें लाइव स्ट्रीमिंग आज चंद्र ग्रहन का नजारा दिखाई देगा देशवासी बूधवार तड़के तीन घंटे तक लगने वाले आंशिक चंद्र ग्रहन का गवाह बन पाएंगे जब प्रित्वी सूर्य और चंद्रमा के बीचा जाएगी यह आंशिक चंद्र ग्रहन होगा जिसे पूरे देश में देखा जा सकेगा भारतिय समय के अनुसार यह ग्रहन 16 जुलाई की रात 1 बच कर 31 मिनट पर शुरू होगा और 17 जुलाई की सुबह 4 बच कर 30 मिनट पर समाप्त हो जाएगा यह चंद्र ग्रहन पूरे भारत में दिखाई देगा क्योंकि उस वक्त यहां रात होगी चंद्र ग्रहन के दिन ही गुरू पुर्णिमा भी है आपको बता देएं कि 16 जुलाई को लगने वाले आनशिक चंद्र ग्रहन के बाद फिर 2019 का आखरी ग्रहन और 3 सूर्य ग्रहन 26 दिसंबर को होगा जिसे भारत में देखा जा सकेगा 26 दिसंबर को वलायकार सूर्य ग्रहन होगा आंशिक चंद ग्रहन तब होता है जब सूरज और चांद के बीच पृत्वी घूंगते हुए आती है लेकिन वे तीनों एक सीधी लाइन में नहीं होते ऐसी स्थिती में चांद की छोटी सी सताह पर पृत्वी के बीच के हिस्से की छाया पड़ती है जिसे अम्र कहते है में हमें पृत्वी की छाया नजर आने लगती है यह चंद ग्रहन पूरे भारत में दिखाई देगा दुनिया भर में यह ग्रहन एशिया यूरोप औस्ट्रेलिया और दक्षिन अमेरिका के अधिकतर हिस्सों में दिखाई देगा यह चंद ग्रहन पूरे भारत में देखा जा सकता है लेकिन देश के पूर्वी छेत्र में स्थित, बिहार, असम, बंगाल और उडिसा में ग्रहन की अवधी में ही चंद्र अस्थ हो जाएगा। चंद्र ग्रहन को देखने के लिए किसी विशेश सावधानी की जरूरत नहीं होती है। चंद्र ग्रहन पूरी तरह से सुरक्षित होता है, इसलिए आप इसे नंगी आखों से देख सकते हैं। अगर आप टेलिसकोप की मदद से चंद्र ग्रहन देखेंगे, तो आपको बेहत खुबसूरत नजारा दिखाई देगा। यूट्यूब के जरिये लोग घर बैठे चंद्र ग्रहन देख सकते हैं। नेशन भारत के न्यूज रूम से शिवानी पांडे की रिपोर्ट देश और दुनिया के तमाम बड़े खबरों को जानने के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारे चानल नेशन भारत को।